नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Digital Tyari के इस डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। मैं सौरभ भारती आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज बात करने वाले हैं हम भारत की एक बड़ी महत्वाकांक्षी योजना one nation one ration card. आज 1 जून 2020 को यह योजना देश के 16 राज्यों में लागू हो चुकी है। इससे अभी जिस एक आपदा से हम गुजर रहे हैं, कोरोना वायरस की ये वैश्विक आपदा जिसमें भारत भी इससे जूझ रहा है। प्रवासी मजदूर लगातार एक राज्य से दूसरे राज्य में जा रहे हैं, ऐसी खबरें हमारे लगातार चर्चा में हैं, हम लगातार इन चीज़ों को देख रहे हैं। तो ऐसी स्थिति में one nation one ration card योजना एक मास्टर स्ट्रोक माना जा रहा है। इस योजना से पूरे देश में ये प्रवासी जो एक राज्य से दूसरे राज्य में गए हैं, जिनके ration card किसी एक राज्य में थे, अब वो अपने दूसरे अपने गृह राज्य में वापस जा चुके हैं, तो उन्हें वहाँ पर अब सरकारी योजनाओं का लाभ मिलना शुरू हो जाएगा जैसे ही वो इस योजना के अंतर्गत अपना एक नया ration card बनवा लेंगे। अभी 16 राज्यों और एक केंद्र शासित प्रदेश दादरा नगर हवेली में इस योजना को 1 जून 2020 से प्रभावी कर दिया गया है। हालांकि इस योजना की नींव पिछले साल रख दी गई थी, जब पायलट प्रोजेक्ट के रूप में 5 राज्यों में इसे लागू किया गया था। 1 मई को अभी पिछले महीने इसे बाकी राज्यों में भी बढ़ाया गया और अब 1 जून से इसे बाकी के 16 राज्य और एक केंद्र शासित प्रदेश में प्रभावी कर दिया गया है। तो एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये महत्वपूर्ण रहेगा। साथ ही साथ जो है हमारे देश में ये जो वैश्विक आपदा चल रही है, ये प्राकृतिक आपदा जो आज आई है, इससे निपटने में भी हमें मदद मिलेगी। इससे भी सरकार जो है इन प्रवासी मजदूरों की सीधे-सीधे मदद कर पाएगी। तो आइए हम शुरू करते हैं, कुछ इसके जो फैक्ट्स हैं उसे हम जान लेते हैं। तो सबसे पहले आप देखिए कि ये योजना शुरू कब से हुई। यह योजना जो है ये 1 मई 2020 से one nation one ration card के तहत 5 और राज्यों में बढ़ाई गई। हालांकि इसका प्रोजेक्ट जो है ये 2019 में ही आगे आ गया था। अभी 1 मई 2020 को 5 नए राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को इस योजना के तहत शामिल किया गया। ये 5 नए राज्य थे पंजाब, उत्तर प्रदेश, बिहार, हिमाचल प्रदेश और दादरा नगर हवेली दमन दीव। दादरा हवेली और दमन दीव को जो है मिला के एक ही यूनियन टेरिटरी अभी हाल ही में बनाया गया था, शायद आप मालूम होगा आपको। तो पंजाब, उत्तर प्रदेश, बिहार, हिमाचल प्रदेश और ये दादरा नगर हवेली और दमन दीव को इस योजना में कब जोड़ा गया? 1 मई 2020 को जोड़ा गया। थोड़ा सा हम इसके बैकग्राउंड में चलते हैं, ये योजना कब प्रकाश में आई। बेसिकली इस योजना में पहले से ही जो हैं वो 12 राज्य जो हैं वो जुड़े हुए थे। ये 12 राज्य जो हैं कौन-कौन से थे? मध्य प्रदेश, केरल, झारखंड, आंध्र प्रदेश, गुजरात, गोवा, हरियाणा, कर्नाटक, महाराष्ट्र, तेलंगाना, राजस्थान और त्रिपुरा। ये पहले से ही, यानी ये 2019 के अंदर ही इस योजना के अंदर शामिल कर लिए गए थे। याद रखिएगा आप इसे। ये योजना का जो मुख्य उद्देश्य है वो है कि अंतर्राज्यीय पोर्टेबिलिटी राशन कार्डों की सुनिश्चित करना। इसका मतलब क्या है कि अगर आपने एक राज्य के अंदर किसी ज़माने में कोई ration card बनवाया था, परंतु अब आप उस राज्य को छोड़कर आप किसी अन्य राज्य में चले गए, ठीक है, तो ऐसी स्थिति में आपका ये जो ration card है अब उस राज्य में आपको वापस से बनवाने की ज़रूरत नहीं है, साथ ही साथ बनता भी नहीं है। ration card बनवाने के लिए आपको कुछ मूलभूत जो डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत है, जैसे डोमिसाइल वगैरह, यानी कि आपको उस जगह का मूल निवास प्रमाण पत्र जो माना जाता है। तो ऐसी स्थिति में क्या है कि अगर आप एक राज्य से, मान लीजिए उत्तर प्रदेश और बिहार के आप रहने वाले थे और अब आप चले गए हैं महाराष्ट्र में काम करने के लिए, तो ऐसी स्थिति में महाराष्ट्र में सरकार द्वारा मिलने वाली जो राशन की सुविधा है, केंद्र सरकार द्वारा आने वाली जो सुविधा है, उनका आप वहाँ लाभ नहीं उठा पाएंगे। साथ ही साथ जब वहाँ पर आप उत्तर प्रदेश और बिहार में जहाँ पर वास्तव में आपका ration card बना था, वहाँ पर भी क्योंकि आप मौजूद नहीं है तो उन सुविधाओं का आप लाभ उठा नहीं पा रहे थे। तो ऐसी स्थिति में एक राज्य से दूसरे राज्य में जाने के बाद भी जो ये प्रवासी मजदूर थे खास करके, इन्हें बहुत ज़्यादा सफ़र करना पड़ता था। ऐसी स्थिति में सुप्रीम कोर्ट ने भी गाइडलाइन जारी करी थी कि आप कोई ऐसी एक योजना बनाइए जिससे मजदूरों को इस ration card के चक्कर में बार-बार भटकना नहीं पड़े। तो ये योजना प्रभावी की गई। इस योजना का उद्देश्य एक ही है कि अगर आपने एक बार ration card इस योजना के तहत बनवा लिया है तो ऑल ओवर इंडिया आप कहीं भी जाएंगे तो ये ration card आपके काम आएगा और आप सरकारी सुविधाओं का इससे लाभ उठा पाएंगे। फिर देखिए, इनमें एक और है कि जिनके पास खाद्य सुरक्षा कार्ड है वो किसी भी राज्य की राशन की दुकान से सस्ती दरों पर चावल और गेहूं खरीद सकते हैं। इसके लिए बस क्या है, ration card को आधार कार्ड से लिंक करना होगा। एक खाद्य सुरक्षा अधिनियम लाया गया था 2013 में, उसके तहत कई सारे परिवारों को चयनित किया गया था। तो एक खाद्य सुरक्षा कार्ड दिया गया था जिसमें सस्ती दरों पर अनाज मिलता था। इसमें आपको जो है एक रुपये किलो गेहूं, दो रुपये किलो जो है चावल वगैरह उपलब्ध कराए गए थे। उसके लिए भी एक खाद्य सुरक्षा कार्ड जारी किया गया था, तो इसे भी इसमें शामिल कर लिया गया है। पर इसके लिए क्या है, आपको इस कार्ड को आधार कार्ड से लिंक करना जरूरी है। वैसे जो मैं आपको बार बार बात कह रहा था कि ये योजना प्रभावी कब हुई, सबसे पहले कब लाई गई थी, तो इस योजना को एक पायलट प्रोजेक्ट के तौर पे 1 अगस्त 2019 में दो क्लस्टर बना के लॉन्च किया गया था। इसमें सबसे पहले जो है आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और गुजरात, इन राज्यों के अंदर इस योजना को एक पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर लागू किया गया। यानी कि इन तीन राज्यों में अगर कोई इंटर पोर्टेबिलिटी है, प्रवासी एक राज्य से दूसरे राज्य में जा रहे हैं, तो उनको इस प्रकार का ration card चला बनाकर दिया गया जो दोनों राज्यों में या इन सभी राज्यों के अंदर एक समान रूप से प्रभावी रहेगा। ऐसे कैसे 2000 जून 2020 में इसको पूरे देश में आज हमने लागू कर दिया है। हालांकि अभी ये सभी राज्यों के लिए नहीं हो पाया है, अभी इसमें सिर्फ 16 राज्य और एक केंद्र शासित प्रदेश दादरा नगर हवेली दमन दीव अभी शामिल हुआ है। बट आगे ये प्लान है कि इसे बाकी राज्यों के अंदर भी जल्दी से ही लागू कर दिया जाएगा। प्रवासी श्रमिकों के लिए ये प्रणाली बहुत उपयोगी रहेगी क्योंकि भारत की लगभग सैंतीस प्रतिशत आबादी जो है ये प्रवासी मजदूर है। तो दोस्तों ये है one nation one ration card योजना, इसे आप याद रखिए। आज ही लॉन्च हुई है ये एक जून 2020 को आज इसे देश के इन 16 राज्यों में लागू कर दिया गया है। तो ये डेट इंपॉर्टेंट रहेगी 1 जून 2020। राज्यों की संख्या इंपॉर्टेंट रहेंगी 16 राज्य प्लस ये एक केंद्र शासित प्रदेश इंपॉर्टेंट रहेगा। ये फैक्ट्स हैं जिनको आपको याद रखना है, इस पर सवाल जरूर पूछा जा सकता है। बहुत ही बड़ी महत्वाकांक्षी परियोजना है। इससे हमारी वर्तमान में जो प्रॉब्लम्स है, खास करके ये कोरोना वायरस की आपदा से निपटने की, उसमें सरकार की बहुत मदद होगी। मजदूरों की स्थिति अभी वर्तमान में वाकई में बहुत ख़राब है, तो आई होप कि इससे मजदूरों को फ़ायदा होगा। याद रखिए इसे, एग्जाम में भी इससे संबंधित क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। और भी कुछ ऐसी छोटी-छोटी योजनाएं इनके बारे में है, मैं आपके सामने लाता रहूँगा। Thank you.